हेलो एवरीवन, ना मैदा, ना अंडा, ना ओवन, ना सोडा और ना ही बटर। कुरकुरे करारे सूजी के बिस्किट। आज मैं आपके लिए लाई हूँ बिना ब्रेक किए सूजी के बिस्किट, जिसे आप एक बार बनाएँ और महीनों भर खाएँ, यानी कि महीनों भर स्टोर इसे आप कर सकते हैं। तो चलिए बनाएँगे सूजी के बिस्किट। उससे पहले आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही चैनल में। तो चलिए करारे खस्ता सूजी के बिस्किट बनाने के लिए सबसे पहले ले लेंगे हम घी। घी जो हमारा है रूम टेम्परेचर पे होना चाहिए, ना ही जमा हुआ होना चाहिए और ना ही बिल्कुल पिघला हुआ होना चाहिए, जिस तरह से आपको दिख रहा होगा इस तरह से घी होना चाहिए। और ये जो स्पून लिया है इसके हिसाब से है चार चम्मच घी होने चाहिए। तो चार चम्मच घी हमने ले लिया है और डालेंगे इसमें अब हम चीनी। तो चीनी जो है मेरी आधी कटोरी है फ्रेंड्स, और मैंने चीनी को पीस कर इस्तेमाल किया है। तो आप जो चीनी का बूरा बोलते हैं जिसे, वो लिया है। आप यहाँ पर साबुत चीनी भी डाल सकते हैं। और फिर लेंगे हम यहाँ पर दूध। दूध आपका जो है गुनगुना या गर्म होना चाहिए। और फिर क्या करेंगे, इन सबको हम अच्छे से फेंट लेंगे फ्रेंड्स। तो यहाँ पर चीनी, घी और दूध, ये तीन चीज़ हमने डाली है। तो अगर आप यहाँ साबुत चीनी का इस्तेमाल कर रहे हैं तो आप वो भी ले सकते हैं, उसे आप एक काफ़ी फेंटना होगा, क्योंकि जब तक आपकी चीनी दूध में मिल नहीं जाती तब तक आपको फेंटना होगा। तो मैंने यहाँ चीनी का चूरा लिया है, यानी कि पिसी हुई चीनी ली है, तो मुझे यहाँ कम समय लगा इसे फेंटने में। तो देखिए अच्छे से हमने इसको फेंट फाट के बिल्कुल तैयार कर लिया है फ्रेंड्स। तो अब क्या करना है, अब डालना है हमें यहाँ पर सूजी के बिस्किट के लिए जो जो हमें चाहिए। तो डालेंगे यहाँ पर सूजी। सूजी हमने यहाँ दो कटोरी ली है और सूजी जो पतली वाली होती है उसका इस्तेमाल कीजिएगा, मोटी वाली है तो उसे मिक्सी जार में डालकर पीस लीजिएगा। दो कटोरी हमने सूजी ली है और एक कटोरी गेहूँ का आटा लेंगे। और फिर क्या करेंगे, इसमें डालेंगे हम दो चम्मच मिल्क पाउडर। मिल्क पाउडर डालने से बिस्किट का टेस्ट बहुत अच्छा आता है, बिल्कुल आपको मार्केट वाले बिस्किट लगेंगे फ्रेंड्स। और चुटकी भर डाल देंगे इसमें नमक। नमक जो बिस्किट का टेस्ट होता है ना मीठा सा, उसको बैलेंस करता है। और फिर डालेंगे इसमें हम इलायची पाउडर और फिर डालेंगे इसमें हम चार चम्मच नारियल का बुरादा। नारियल का बुरादा डालने से बिस्किट में जो खसखसा सा टेस्ट आता है बहुत अच्छा आता है। मार्केट से अगर आपने सूजी की बिस्किट खाई होगी तो आपको उसका टेस्ट पता होगा कि थोड़ा सा मिल्क पाउडर का टेस्ट भी होता है, थोड़ा नारियल का टेस्ट भी होता है। तो इन सब चीज़ों को मिलाकर हम बिस्किट बना रहे फ्रेंड्स, बिल्कुल मार्केट जैसे लगेंगे। तो क्या करना है, अब इनको मिला लेना है। और मिलाते समय अगर आपको लगे ना कि आपका आटा थोड़ा सूखा हो गया है तो आप इसमें थोड़ा सा दूध ऐड कर लीजिएगा। अगर आपको लगे कि आपका आटा थोड़ा सा गीला हो गया है तो आप इसमें थोड़ा सा आटा या नारियल का बुरादा ऐड कर लीजिएगा। लेकिन मेरा जो आटा था बिल्कुल सही लगा था, जैसे बिस्किट का लगना चाहिए उस टाइप से। तो देखिए क्या करना है, हल्के हाथों से इसे मिला लेना है हमें।
और मिलाकर इसे थोड़े समय के लिए रेस्ट के लिए छोड़ेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि सूजी है, सूजी को थोड़ा समय लगता है फूलने के लिए और जितना इसे अच्छे से हम फुलाएँगे उतने ही हमारे बिस्किट ज़्यादा खस्ता बनेंगे और करारे बनेंगे। तो देखिए ज़्यादा हमने इसको कुछ करना नहीं है, बस मिला लेना है अच्छे से ताकि सब अच्छे से मिल जाए इसमें। और मिलाने के बाद इसे हम रेस्ट के लिए छोड़ देंगे दस मिनट के लिए। तो देखिए मेरा ये अच्छे से मिल गया है और अब इसे हम रखेंगे रेस्ट के लिए। फ्रेंड्स, आज सूजी के बिस्किट जो हम बनाने जा रहे हैं ना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। बिस्किट आपने कई प्रकार के खाए होंगे, गेहूँ के आटे के भी खाए होंगे, मैदे के भी खाए होंगे। इस बार आप सूजी के बिस्किट बना के देखिएगा, आपको बेहद पसंद आएँगे। मार्केट से बिस्किट लाना भूल जाएँगे आप। तो देखिए दस मिनट बाद देखो आटा मेरा अच्छे से फूल गया है और सूजी फूल गई है, तो आटा बिल्कुल परफेक्ट लगा है बिस्किट के लिए। तो बस अब क्या करना है, एक बार इसे अच्छे से थोड़ा मसल लेंगे, यानी कि ज़्यादा कस के नहीं मसलना है, बिल्कुल हल्के हाथों से मसलना है। और मसलने के बाद फिर हम इसके बिस्किट बनाएँगे। ये जो बिस्किट है फ्रेंड्स, इसमें ना हमने ओवन का इस्तेमाल किया है, बिना ओवन के ये बिस्किट बनाएँगे, यानी कि हम इसे आज कढ़ाई में ये बिस्किट बनाएँगे और उस बिना ओवन के भी ये बिस्किट बहुत अच्छे से बनेंगे और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेंगे। और सबसे बड़ी बात, स्टोर करके भी आप इसे रख सकते हैं। हाथों में थोड़ा सा घी लगा लीजिएगा और छोटी छोटी सी लोइयाँ ले लेंगे। तो लोइया जो नींबू होता है ना, उसके हिसाब से लीजिए, जैसे नींबू होता है उस टाइप से लीजिएगा और मीडियम साइज़ की लोई बनाइएगा, क्योंकि ये थोड़ा सा ना फूलती भी हैं और थोड़ा सा क्या है, मीडियम साइज़ की लोई रहेगी, यानी कि बिस्किट रहेंगे ना, तो अच्छे से अंदर की तरफ ये पकेंगे। तो साइज़ को मीडियम रखिएगा। तो आप अपने हिसाब से रख सकते हैं। और मैं यहाँ पर जो बिस्किट बना हुई हूँ, ये गोल बनाई हूँ फ्रेंड्स, आप यहाँ किसी भी आकार में बना सकते हैं। देखिए गोल बिस्किट देखा होंगे आपने, उसमें जो हल्के हल्के से क्रैक्स आते हैं ना, दरारें सी आती हैं, वो बहुत ही खस्ता होते हैं वो बिस्किट। तो आज यही दो हल्के हल्के से क्रैक्स इस बिस्किट में आएँगे ना, उतने ही हमारे बिस्किट बहुत ही खस्ता और बहुत ही करारे बनेंगे फ्रेंड्स। तो देखिए यहाँ जो हमारा तेल है ना, वो हमने गरम कर लिया है। और तेल जो है ना ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए, मतलब जिसे बोलते हैं बिल्कुल ही हल्का सा लाइटली सा गर्म होना चाहिए, ज़्यादा गर्म नहीं होना चाहिए। गरम गरम तेल में डालेंगे तो सूजी जल्दी से जल जाती है फ्रेंड्स, बिल्कुल काला पड़ जाएगा। इसलिए बिल्कुल हल्का सा गर्म होना चाहिए तेल आपका। दिख रहा होगा आपको, जैसे मैं डाल रही हूँ तो ज़्यादा गर्म नहीं है, इस टाइप से होना चाहिए। तो अब क्या करेंगे, सभी को इसमें डाल देंगे, जितना कढ़ाई में आता है उतना ही डालिएगा। और डालने के बाद फिर हम इसे पलटेंगे। तो फिलहाल इसको डालकर थोड़ा सा पका लेंगे नीचे की साइड से। तो सूजी की बिस्किट फ्रेंड्स अगर आपने बनाई हैं तो टेस्ट आपको ज़रूर पता होगा। और ये जो बिस्किट हैं बहुत ही करारे बनते हैं और इस मतलब जो हल्के हल्के से क्रैक्स आते हैं ना, उससे पता लगता है कि बिस्किट कितने करारे बने हैं और खाने में मज़ा भी बहुत आता है और इसको आप ठंडा करने के बाद स्टोर कर सकते हैं फ्रेंड्स। फ्रेंड्स, अगर आपको रेसिपी ज़रा सी भी पसंद आ रही हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। और घूमते फिरते अगर आप मेरे चैनल पर आ गए हैं तो आपका हार्दिक स्वागत है। सब्सक्राइब लाइक करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो देखिए सबको पलट लेंगे और उलट पुलट कर कर हमें इसको सेकना है फ्रेंड्स। और बिस्किट हमारे बहुत ही करारे, बहुत ही मज़ेदार बनेंगे। अगर आपने आटे की बिस्किट भी बनाना चाह रहे हो, अगर उसकी रेसिपी देखना चाहते हो फ्रेंड्स, तो मैंने अपने इस चैनल पर डाली हुई है, ज़रूर आप वहाँ जाकर देख सकते हैं। तो देखिए फिर पलट लेंगे और इसको सुनहरा सा कलर थोड़ा आ जाए और फिर हम इसको निकाल लेंगे बिस्किट को। ये देखिए बिस्किट आपको दिख रहा होगा कितना अच्छा दिख रहा है और अंदर से ये पूरा पक गया है, यानी कि अंदर से पूरा अच्छे से हो गया है और जो उसके क्रैक्स लग रहे हैं तो उससे पता लग रहा है कि हमारे बिस्किट अंदर से अच्छे से सीख रहे हैं। तो ये देखिए इसको भी पलट लेंगे हम और बस फिर अब फ्रेंड्स इसको हम निकाल लेंगे, इससे ज़्यादा नहीं करेंगे नहीं तो बिल्कुल काले हो जाएंगे। तो देखिए है ना, लग रहे हैं ना बिल्कुल मज़ेदार से बिस्किट। तो दूसरे बैच को भी हम ऐसे कर लेंगे फ्रेंड्स और ये हो जाएंगे हमारे सूजी के बिल्कुल करारे से बिस्किट रेडी फ्रेंड्स, जिसे आप ठंडा करने के बाद डब्बे में भर कर स्टोर कर सकते हैं। और करारे करारे बिस्किट खाने का जब मन करे तब खा सकते हैं, चाय के साथ भी खा सकते हैं, बिना चाय के भी खा सकते हैं और बच्चों को भी दे सकते हैं। तो फ्रेंड्स कैसे लगी आपको आज की रेसिपी हमें ज़रूर बताइएगा। अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर ज़रूर कीजिएगा और कमेंट भी ज़रूर कीजिएगा और करारे से बिस्कुट को भी ज़रूर खाइएगा। मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में नई रेसिपी के साथ, जब तक के लिए गुड बाय।